हेलो दोस्तों, आज हम बनाएंगे lal mirch ka kuta hua aachar, जो खाने में बहुत ही ज़्यादा चटपटा है। तो सबसे पहले हम लेंगे लाल मिर्च और उसे अच्छे से धोकर धूप में सुखा लेंगे। दो तीन घंटे धूप में सुखाने के बाद मैंने इसे पीसेस में काट लिया है। इसके साथ मैंने यहाँ अदरक और लहसुन भी लिया है और साथ ही साथ मैंने यहाँ कुछ मसाले लिए हैं। सबसे पहले स्वादानुसार नमक, थोड़ा सा चटपटा करने के लिए काला नमक, यहाँ मैंने लिया अजवाइन और कलौंजी, हल्दी, हींग, जीरा और सौंफ। ये अचार बनने के बाद बहुत ही ज़्यादा चटपटा होने वाला है। तो मैंने यहाँ जो पीसेस में मिर्चें काटे थे उसे अब मैं मिक्सर जार में डालकर अच्छे से ग्राइंड कर लूँगी, एकदम अच्छे से। यहाँ देखिए, मैंने यहाँ इसे दरदरा पीस लिया है। अब मैं इसमें धीरे-धीरे करके अपने सारे मसालों को इसमें डाल दूँगी और फिर हमें इसे अच्छे से इसको कर लेना है मिक्स। अच्छे से मिक्स करने के बाद इसमें मैं डालूँगी तेल, जो इसके लिए बहुत ही ज़्यादा एसेंशियल है। फिर इसको थोड़ा सा चटपटा बनाने के लिए मैं डालूँगी नींबू का रस। फिर इसे एयर टाइट कंटेनर में रख ले और तीन दिन धूप दिखाने के बाद ये अचार बिल्कुल रेडी है। और मेरी रेसिपी पसंद आए तो मेरे वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।